आज सई है बहुत ज़्यादा खुश क्योंकि सई गई है शॉपिंग पे अपने पापा और अपनी परी आंटी के साथ। दरअसल सई की कस्टडी मिल चुकी है Rajat को और आशिका ये केस हार चुकी है। तो सई के आने के बाद Rajat बिल्कुल बदल सा गया है। Rajat सई को वक्त दे रहा है, उसकी हर छोटी मोटी चीज़ों का ध्यान रख रहा है। जहाँ पर Rajat सई को कहता है कि चलो आज हम शॉपिंग पे चलेंगे, लेकिन सई कहती है पापा हम परी आंटी को भी साथ ले जाएंगे, वो भी हमारे साथ चलेगी। और सई की खुशी के लिए Rajat Savi को भी अपने साथ शॉपिंग के लिए ले जाता है, जहाँ पर ये तीनों काफ़ी ज़्यादा मस्ती करते हैं। और शॉपिंग से आने के बाद सई Rajat के गले लगकर उसे thank you कहती है और फिर अपनी परी आंटी के भी गले लगती है। तो कहीं ना कहीं सई अब Rajat और Savi को पास लेकर आएगी और कहानी में आएगा एक नया मोड़। तो दोस्तों, आप लोगों का इस बारे में क्या कहना है कमेंट करके बताएं।